नमस्कार दोस्तों, my self ashish giri और इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे B.Sc 2nd year Zoology का फर्स्ट सेमेस्टर है कॉर्डेटा। और इस सेमेस्टर से ऑलरेडी मैं कई सारी वीडियोस बना चुका हूं। आप चैनल के अंदर जाएंगे आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा या इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगा। जैसे ही आप उस लिंक पर प्रेस करेंगे आप उस प्लेलिस्ट तक पहुँच जाएंगे। इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे दोस्तों Cephalodiscus एंड Rhabdopleura. ये दो शॉर्ट क्वेश्चन एग्जाम पेपर में ऐसे हैं जो कि कई कई बार रिपीट होते रहते हैं। कभी Rhabdopleura के ऊपर एग्जाम पेपर में शॉर्ट क्वेश्चन पूछा जाता है दो नंबर में, या कभी-कभी Cephalodiscus के बारे में। ये दोनों एनिमल्स जो हैं Hemichordata के अंदर आते हैं। Hemichordata सब फाइलम Hemichordata और क्लास टेरोब्रैंकिया के अंदर आते हैं, ठीक है। और टेरोब्रैंकिया को जैसे कि हमने देखा था पिछली वीडियो के अंदर, फाइल हमने पिछली वीडियो के अंदर डिस्कस किया था सब फाइलम Hemichordata के जनरल करैक्टर्स के बारे में, और फिर उसके बाद हमने डिस्कस किया उसके क्लासिफिकेशन के बारे में। तो वहाँ पर क्लासिफिकेशन में हमने देखा कि इन्हें दो अलग अलग ऑर्डर्स में रखा गया है। टेरोब्रैंकिया को फर्दर दो अलग ऑर्डर्स में डिवाइड किया गया है और उन दोनों अलग अलग ऑर्डर्स में Rhabdopleura एंड Cephalodiscus को रखा गया है। दोस्तों इस पर शॉर्ट क्वेश्चन एग्जाम पेपर में कई बार पूछा जाता है, इसलिए हम इस वीडियो के अंदर इसको डिस्कस कर रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं Cephalodiscus. Cephalodiscus एक एनिमल है। डायग्राम आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये जो आप डायग्राम देख रहे हैं ये Cephalodiscus का डायग्राम है। और ये दोस्तों Hemichordata सब फाइलम के अंदर रखा गया है एंड क्लास रखा और जो क्लास टेरोब्रैंकिया के अंदर रखा गया है, ठीक है। और इसके जनरल फीचर्स क्या हैं, ये इसका हैबिटेट कहाँ है, ये कहाँ पर रहता है और इसकी बॉडी स्ट्रक्चर किस तरह की है, इसी के बारे में आपको वहाँ पर एग्जाम पेपर में दो नंबर में शॉर्ट क्वेश्चन में एक्सप्लेन करना पड़ता है। और मैं आप कोशिश करें कि इसका डायग्राम भी आप बना सकें। अगर पाँच नंबर में पूछा जाता है, एमएससी में कभी-कभी इसके बारे में पाँच नंबर में पूछा जाता है, तो आपको वहाँ पर डायग्राम भी बनाना होगा, ठीक है। डायग्राम अगर आप वहाँ पर बना देते हैं और फिर एक्सप्लेनेशन थोड़ा कम भी रखते हैं तब भी आपको दो नंबर में मिल जाता है। अगर पाँच नंबर में आता है तब आपको एक्सप्लेनेशन कंप्लीट देना होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। ये कैसा एनिमल है, सबसे पहले आप हेडिंग डालेंगे हैबिटेट, यानी कि इसका वास स्थान कहाँ पर ये रहता है, किस तरह से रहता है। तो दोस्तों ये जो है कॉलोनियल है, यानी कि कॉलोनी बनाकर रहता है और स्टेगनेंट एनिमल है, यानी कि स्थिर एनिमल है, मतलब एक जगह टिक करके रहने वाला, ठीक है। एंड कॉलोनी, इसकी जो कॉलोनी होती है उस वो जो है जिलेटिनियस ब्रांच से कवर रहती है, ठीक है। इसकी जो कॉलोनी की कंप्लीट ब्रांच जो होती है वो जिलेटिन से कवर्ड रहती है, which have small filament amplification, जिसके अंदर आप देखेंगे इसमें स्मॉल फिलामेंट एम्प्लीफिकेशन आपको दिखाई दे, दे रहे होंगे। और इनके बीच, इनके अंदर क्या होता है, in which present many tubular cavity, उनके अंदर कई सारी ट्यूबुलर कैविटी प्रेजेंट होती है। And each cavity have zooids, और प्रत्येक कैविटी के अंदर जूइड्स प्रेजेंट होते हैं। दोस्तों ये जो जूइड्स होते हैं इनकी बॉडी डिवाइड होती है प्रोबोसिस, कॉलर एंड ट्रंक। जैसा कि हमने देखा कि Hemichordata का जो मेन फीचर्स है, इनके अंदर जितने भी एनिमल्स रखे गए हैं या पाए जाते हैं उनकी बॉडी Proboscis, collar and trunk three parts में डिवाइड रहती है। तो इसी तरीके से ये जो Cephalodiscus है इसकी बॉडी भी जो होती है, इसके जूइड्स की भी बॉडी जो होती है वो प्रोबोसिस, कॉलर एंड ट्रंक में डिवाइड रहती है। कॉलर वाले रीजन में दोस्तों, इन दिस रीजन यानी किस रीजन में कॉलर वाला जो रीजन होता है, सबसे पहले तो मैं आपको इसके डायग्राम को अच्छे से समझा देता हूँ कि इसका माउथ कहाँ पर है, कहाँ पर इसकी बॉडी स्ट्रक्चर, इससे आप इजीली समझ पाएंगे। ये है दोस्तों इसके आर्म्स और ये इस आर्म्स पर लगे हुए हैं टेंटिकल्स, ठीक है। ये इसका प्रोबोसिस है, ये इसके गिल स्लिट्स प्रेजेंट होती है, ये इसका माउथ और ये इसका कॉलर रीजन, ठीक है। इस कॉलर रीजन के ऊपर आप देख सकते हैं ये आर्म्स लगे हुए हैं, आर्म्स यानी कि भुजाएं, ठीक है। और इन भुजाओं पर ये जो ब्लू ब्लू कलर में मैंने शो किया है इसको बोलेंगे हम टेंटिकल्स, ठीक है। ये पूरा बॉडी का ट्रंक हो जाएगा, ट्रंक वाला रीजन, ये स्टॉक होगा और ये नीचे बर्ड्स कहलाता है, ठीक है, क्योंकि ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन द्वारा बडिंग के थ्रू जो है रिप्रोडक्शन करते हैं और ये बर्ड्स, बर्ड्स जो हैं वो सेपरेट होकर के एक नए एनिमल्स को बनाते हैं, इसलिए ये इसका बर्ड्स यहाँ पर होगा, ये स्टॉक और ये ट्रंक हो जाएगा और ये आगे वाला रीजन, ठीक है, arms, tentacle, proboscis, gill slits, mouth and collar, ठीक है। तो अब हम देखते हैं तो कॉलर वाले रीजन में दोस्तों प्रेजेंट होती हैं आठ से सोलह भुजाएं, ठीक है। ये जो भुजाएं आप देख रहे हैं, आर्म्स जो देख रहे हैं, इनकी संख्या आठ से सोलह होती है। Which many numerous tentacles which have, जिनके अंदर कई सारे टेंटिकल्स, जैसे कि आप देखेंगे ये बीच में आर्म्स गई हुई है और ये ब्लू ब्लू कलर के किनारे किनारे पर लेटरल साइड में इसको बोलेंगे टेंटिकल्स, टेंटिकल्स प्रेजेंट होते हैं। दोस्तों इनका जो एलिमेंट्री कैनाल होता है दोस्तों यू शेप में होता है, यानी कि जो आप देखेंगे इनका जो एलिमेंट्री कैनाल है इस तरह से, आप इस हल्का सा इस डायग्राम को थोड़ा नीचे की तरफ बनाएं तो आपको दिखाई देगा ये यू शेप में बना हुआ है, ठीक है। Alimentary canal are U shaped और इनका जो एनस होता है वो माउथ के नियर ही होता है, ठीक है। जिसका जो एनस होगा वो माउथ के एकदम समीप यानी नियर होता है। The pharynx consist of pair of gill slits are present. दोस्तों इनके अंदर गिल स्लिट्स प्रेजेंट होती हैं, ये कि हमने देखा था कि फाइलम हेमी सब फाइलम Hemichordata के अंदर ये इसका जनरल फीचर्स है कि इनके अंदर भी गिल स्लिट्स पाए जाते हैं, इसीलिए तो इन्हें Hemichordata यानी कि हाफ कॉर्डेटा कहा जाता है। हेमी का मतलब हाफ यानी कि आधे कॉर्डेट्स, इसीलिए इन्हें कहा जाता है क्योंकि ये कॉर्डेट्स के कई सारे फीचर्स को शो करते हैं। उसके बाद आप देखेंगे the pharynx consist of pair of gill slits are present and stomochord pharyngeal wall present. दोस्तों इसमें जो स्टोमोकोड होता है, स्टोमोकोड किसे कहा जाता है, क्योंकि आप, आपको ये बात अच्छे से पता है कि Hemichordata के अंदर जो नोटोकोड होता है वो एब्सेंट होता है, ट्रू नोटोकोड नहीं पाया जाता, ठीक है। तो नोटोकोड जैसी एक स्ट्रक्चर पाई जाती है जिसको हम बोलते हैं स्टोमोकोड, ठीक है। Hemichordata के अंदर नोटोकोड जैसी एक स्ट्रक्चर पाई जाती है जिसको हम बोलते हैं स्टोमोकोड। और स्टोमोकोड दोस्तों जो होती है वो कहाँ पर पाई जाएगी, इस एनिमल Cephalodiscus के फेरेंजियल वाल में, कहाँ पर, जो फेरिंग्स की जो दीवार होती है उसमें प्रेजेंट होती है। आगे बढ़ते हैं, इनका जो सर्कुलेटरी सिस्टम वो कैसा होता है, सर्कुलेटरी सिस्टम यानी हिंदी में परिसंचरण तंत्र कैसा होता है। तो दोस्तों इसमें जो है हार्ट पाया जाता है, कार्डियक सैक यानी कि कार्डियक यानी दीवार, ठीक है, थैली जिसको हम बोलते हैं सैक पाई जाएगी, and dorsal and ventral vessels भी इनके अंदर प्रेजेंट होती है।
उसके बाद इनकी कुछ स्पीसीज दोस्तों जो होती है वो बाईसेक्सुअल होती है। बाईसेक्सुअल का मतलब मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन एक ही बॉडी में प्रेजेंट होता है, बट मोस्टली ज़्यादातर जो स्पीसीज होती है वो यूनिसेक्सुअल होती हैं। यूनिसेक्सुअल मतलब मेल अलग होगा, फीमेल अलग होगा, मेल और फीमेल आर सेपरेट। आगे बढ़ते हैं, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। दोस्तों इनके अंदर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन पाया जाता है और थ्रू बडिंग, बडिंग के थ्रू होता है। जैसा कि मैंने आपको बताया, यहाँ नीचे बड्स आपको दिखाई दे रहे हैं, इनमें जो है कलिका उत्पादन हिंदी में जिसको कहा जाता है और इंग्लिश में बडिंग के थ्रू इनके अंदर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। तो ये था Cephalodiscus. इसमें अगर मैं फिर से एक बार रिपीट करता हूँ, बीएससी में दो नंबर में या तो कभी-कभी Rhabdopleura पूछा जाता है और या Cephalodiscus. और एमएससी में अगर आप एमएससी के स्टूडेंट हैं, जूलॉजी एमएससी से कर रहे हैं, तो उस कंडीशन में आपको जो है आप कोशिश करें कि डायग्राम के साथ एक्सप्लेनेशन भी कंप्लीट दें, ठीक है। और बीएससी वालों के लिए आप डायग्राम बना रहे हैं तो एक्सप्लेनेशन आप थोड़ा कम रख सकते हैं, ठीक है, मेन मेन पॉइंट्स आप लिख सकते हैं। दो नंबर में अगर शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है तो। चलिए स्टार्ट करते हैं। अब हम देखते हैं दूसरा नंबर सेकंड एनिमल। ये तो था हमारा फर्स्ट एनिमल्स Hemichordata, सब फाइलम Hemichordata के अंदर रखा गया है, टेरोब्रैंकिया क्लास के अंदर रखा गया है, ठीक है। और इसको फर्दर टेरोब्रैंकिया को फर्दर दो ऑर्डर्स में डिवाइड किया गया है, जैसा कि हम ऑलरेडी क्लासिफिकेशन में देख ही चुके हैं Hemichordata के। तो आइए अब देखते हैं दोस्तों Rhabdopleura. दोस्तों ये जो Rhabdopleura है इसकी ये Cephalodiscus से काफ़ी सारी सिमिलरिटी शो करता है, बट कुछ डिफरेंशिएशन भी आपको देखने को मिल जाएंगी। Rhabdopleura के दो डायग्राम आपको अच्छ-, अच्छे से समझने के लिए, एक तो ये डायग्राम है जो कि पूरे कॉलोनी की डायग्राम है Rhabdopleura के, और ये एक सिंगल इसमें ये जूइड्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। ये Rhabdopleura के जूइड्स को रिप्रेजेंट करेगा ये डायग्राम, और इस दोनों डायग्राम की हेल्प से आप इस एनिमल को बहुत अच्छे से समझ जाएंगे। चलिए देखते हैं इसके जनरल फीचर्स क्या है। ये भी दोस्तों नॉन मोटाइल होता है, कॉलोनियल एनिमल है, ठीक है। जिस, जैसे कि आपने देखा Cephalodiscus भी नॉन मोटाइल स्टेगनेंट होता है, ये भी कॉलोनियल है। And found in south hemisphere. दोस्तों ये भी जो है सदर्न हेमिस्फीयर में पाया जाता है, ठीक है। जैसा कि आपने देखा अर्थ जो होता है इसमें ऊपर वाला भाग नॉर्थ रीजन या नॉर्थ हेमिस्फीयर कहलाएगा, ठीक है। अगर पृथ्वी को दो भागों में बीचों बीच डिवाइड किया जाए तो ऊपर वाला जो भाग है जनरली हम नॉर्थ रीजन वो कहलाएगा, ठीक है, नॉर्थ हेमिस्फीयर। नीचे वाला जो होता है वो सदर्न हेमिस्फीयर कहलाता है। तो ये जो है सदर्न हेमिस्फीयर में Rhabdopleura पाया जाता है। Zooids are closed in tubules. दोस्तों इनके जो जूइड्स होते हैं, जैसे कि हमने देखा इनके अंदर भी जूइड्स प्रेजेंट थे Cephalodiscus के अंदर भी, और इनके जूइड्स भी प्रोबोसिस, कॉलर एंड ट्रंक में डिवाइड है। इनके जूइड्स जो होते हैं दोस्तों ट्यूब्यूल्स में, जैसे कि ये देख रहे हैं ये ट्यूब्यूल्स है और इसके अंदर इसका जूइड्स प्रेजेंट है, ठीक है। तो इनके जूइड्स जो होते हैं वो क्लोज्ड रहते हैं ट्यूब्यूल्स के अंदर, और बॉडी जो होती है जूइड्स की वो भी डिवाइड होती है proboscis, collar, trunk and stalk में। तो इन दोनों की जो बॉडी है, इनके दोनों के जो जूइड्स है उनकी बॉडी जो होती है प्रोबोसिस, कॉलर एंड ट्रंक में डिवाइड होती है। आगे बढ़ते हैं, कॉलर रीजन में दोस्तों इसका जो कॉलर रीजन है, वन पेयर आर्म, उसके इसके कॉलर रीजन में आपको वन पेयर आर्म दिखाई देगा, यानी कि भुजाएं दिखाई देती हैं, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्या है कि उस उन भुजाओं में टेंटिकल्स लगे रहते हैं, जैसा कि हमने सेम इसी इसके अंदर देखा था, Cephalodiscus के अंदर भी भुजाएं थी आर्म से, उन पर टेंटिकल प्रेजेंट थे। इसमें भी स्टोमोकोड प्रेजेंट होता है, और जैसे कि मैं ऑलरेडी बता चुका हूं कि इनमें नोटोकोड एब्सेंट होता है, लेकिन नोटोकोड के जैसी एक स्ट्रक्चर पाई जाती है जिसको रोड लाइक स्ट्रक्चर पाई जाती है, जिसको हम स्टोमोकोड बोलते हैं। ये दोस्तों यूनिसेक्सुअल होते हैं, यानी कि मेल और फीमेल जो होता है वो सेपरेट होगा, अलग होगा, ठीक है, और बडिंग के द्वारा ये भी रिप्रोडक्शन करते हैं। अब मैं आपको इसका डायग्राम दिखा देता हूँ, अच्छे से समझ लेते हैं डायग्राम को भी। ये जो आप देख रहे हैं डायग्राम, ये कॉलोनी का पूरी की पूरी जो कॉलोनी है Rhabdopleura की, उसका डायग्राम है, जिसके अंदर आप देखेंगे ये एक्सटेंडेड जूइड्स दिखाई दे रहा है, ये कॉन्ट्रेक्टाइल स्टॉक है, ये इरेक्ट सिनो, सिनोसियम होता है, ठीक है, ये यंग बर्ड्स दिखाई दे रहे हैं, और ये है पेक्टोक्यूलस और ब्लैक स्टोलन, पेक्टोक्यूलस और ब्लैक स्टोलन, और ये है रेट्रैक्टेड जूइड्स, ये जो नीचे की तरफ दिखाई दे रही है ये है रिट्रैक्टेड जूइड्स। उसके बाद आप ये देखेंगे ये जो जूइड्स है ये इस, इसके अंदर ट्यूब्यूल्स के अंदर जूइड्स के स्ट्रक्चर को दिखाया गया है, इसको आप अच्छे से समझे। ऊपर की तरफ प्रोबोसिस होगा माउथ, ठीक है, प्रोबोसिस कॉलर पोर, ये होगा माउथ और ये कॉलर, ठीक है, और यहाँ पर ये आर्म्स। दोस्तों इसका भी जो है, जैसे आपने Cephalodiscus के अंदर देखा था, इसका जो माउथ था वो एनस के नियर था, यहाँ पर भी देखेंगे ये जो एनस है देख सकते हैं, ये माउथ के लगभग लगभग नियर ही होता है, ठीक है, और ये इसके टेस्टिस प्रेजेंट है। तो ये क्या है, जूइड्स ऑफ Rhabdopleura. दोस्तों अगर शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा जाता है तो आप सिर्फ ये डायग्राम या तो ये डायग्राम बनाएंगे, दो नंबर में अगर पूछा जाता है, या फिर इसके जूइड्स का डायग्राम बनाएंगे। कभी-कभी Rhabdopleura के जूइड्स के नाम से भी दो नंबर में शॉर्ट क्वेश्चन आता है, तो आप सिर्फ जूइड्स का डायग्राम बनाकर भी इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। सो आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। ये दोनों शॉर्ट क्वेश्चन एग्जाम पेपर में पूछे जाते हैं, सिर्फ या तो कभी Rhabdopleura और या Cephalodiscus, इसलिए मैंने इस, इस क्वेश्चन को करवाया है। अभी आप इसको फटाफट नोट करें, और दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आपको इसी तरह की और भी वीडियो चाहिए तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, टाटा।